हाई इवरीवन स्वागता आपके प्रिंचेदस नकार्योकरी में वनातरजा सिचक बरती में अब भ्यरतियों से फार्म बरते समय जो तुर्टिया हो गई थी उनको संसोधित कराने के लिए अब भ्यरति बेसिस्चा परिशत कार्याले पहुचे वहां उनकी जब बात नई सु कि न्योक्ति पत्र आप लोग पा जाएंगे फिलाल आज तीन तारिक है फिर चार तारिक दो दिन बस सेश समय बचा हुआ है इन लोग की कांसलिंग अब कब होगी अगर यह थोड़ा सा भी हेल्प कर देते तो यह लोग भी अगले दिन यानि की दो दिन बाद पाच तारिक को यह लोग भी न्योक्ति पत्र पा जाते हैं लेकिन ऐसा हो यही तो नहीं चाहते हैं आको पता होगा इल्लों का सुरू से कहना है अगर मेरिट प्रभावित हो रही है संसोदित करते समय तो आपको किसी तरह संसोधन का मौका नहीं मिलेगा जबकि हाइकोट ने क्या कहा है हाईकोट ने भी यही कहा है लेकिन हाईकोट ने किया क्या है वे रेसेंटली एक लड़की को एक महिला ब्यर्थी थी वे अपनी सेम समस्या लेकर गई उनका भी प्रभतांग पुढांग ही प्रवलम था अब संसोधन किसी भी तरह का हो सकता है वुजरू ने प्रभतांग को लेकर के सारे ब्यर्थी गए हैं हाँ कुछ का भी होगा इसमें लेकिन हाईकोट ने कहा था उससा भरती को मैला ब्यर्थी को जाहिए आप काउंसिलिंग कराईए आप जो भी प्रभतांग पुढांग भरी थी इसको सही भर दीजे करा सकती है क्या उसमें एक लाइन यह लिखा होना चाहिए कि अन्य जो भी अभ्यर्थी अभ्यर्थनी हो अगर इसी तरह की समस्या से जो जो रही हो प्राप्तांग पुढाकर को ले करके तो आपके लिए भी यह आदिश लागव होता है तो बिना याची बने बिना वक्किल को पैसा दिये बिना कच्छरी कोट दोड़े क्या इन लोगों को न्याय नहीं मिलना चाहिए इन लोगों को किस तरह से दुस्मनी है सरकार से या जिम्मेदारों से इन लोगों ने भी किसी तरह से जान पहचान किसी अधिकारी से नहीं बनाया है जैसा कि उस मैला बैर्थी को इस तरह का आदेश दिया गया है इसको देना चाहिए या मान करवाना चाहिए जो वकील है जिम्मेदार है उनको सोचना चाहिए एक मैला बेर्ची के लिए गर इस तरह आया तो सबके लिए भी लागू करना चाहिए यह थोड़ी है कोई अपना personal matter थोड़ी है personal case ठोड़ी लड़ रहा है कोई 99,000 पें सभी सामिल है, सभी के साथ से समस्य हो सकती है और तूटिया हो सकती है, किसी से हो सकती है कुछ नहीं जानबुज़कर भी तूटिया की थी उसको देखते हैं उन्हों को बाहर तो किया आई जाएगा वो लोग फास जाएगे, लेकिन जो लोग वैलिड है जो लोग एधम जैन्मीन हैं, उनसे गलतिया हुई हैं, वो लोग बच जाएंगे, उनकी न्योकती शरूर होगी, और इन लोग को दिलासा बच दिया गया है कि किसी तरह से तीन तारीक को, चार तारीक को, किसी तरह काउंसलिंग भीत है, पांच तारीक को न्योकती पत्र मिल जाएगा, उसके बाद देखा जाएगा, इनका क्या करना है, ऐसे करके क्या ब्यारती इनको, अधिकारी इनको भागा देते हैं, फिलाल फर्जी सिचकों के खिलाफ लगातार, कोईने कोई कंप्लेन कर रहा है, अत्वा कहीं ने कहीं उनसे मिस हो जा रहा है, कुछ ने कुछ इसे ने एक लेटर जारी किया है, स्टीअप की ओर से लगबग 66 संदीग्द अध्यापकों को चिन्नित किया गया है, कहा गया है कि या तो इनके डॉकुमेंट्स गलबड हैं, या तो एक गलत तरीके से सामिल हुए हैं, तो अगर जिनके डॉकुमेंट्स गलबड होंगे, अगर इनके बीच का कोई होगा, तो नहीं बाहर होगा, भले यह फ्राट्स आया है, मतलब अगर उसका कोई प्रूप नहीं है, कि कैसे फ्राट्स आया है, और उसके डॉकुमेंट्स सही हैं, तब तो उसकी बल्ले बल्ले है, तो फिलाल 24 गंटे के अंदर कारवाई के आदे प्रूप नहीं है, लेकिन अगर कागज में हो गया है, तो सही सही में भी जरूर होगा, क्योंकि बाहर निकालने के लिए कोई अगर रास्ता मिल जाए, सरकार के अधिकारियों को, तो बहुत तेजी से काम करते हैं, अग किसी को अंदर करना हो, अब इदर उदर जोड़ रह रहा है, और जल्दी ये लोग अपने-अपने अस्थान पर पहुंच जाएंगे, जहां इने होना चाहिए था, बात करें MRC की, तो MRC का मुद्धा लगा हुआ था, हाई कोट में आपको पता ही होगा, एक तारीक को लगा हुआ था, उसे नहीं सुनवाई की गई, मैंने पह मामला लगा हुआ था, 67866 को लोवा सिंग, पटेल के नाम से मामला लगा हुआ था, हाई कोट में, कि चेहन सुची गुरा दिखर दिया जा, और चेहन सुची रद्धोगी था, आप समझ सकते हैं क्या हो सकता है, एक तीसे याड़ शैसो एक सड़ और थाड़ कांसलिंग क्योंकि किसी तरह से न्युक्ति पत्र दिया है, बिना रोक लगे कहीं बीच में अभी, इधर जल्दी केतने लोगों को न्युक्ति पत्र मिला है, तो दो तारीक का मामला बीद गया, आज तीन तारीक है, प्रयासिय किया जाएगा तीन तारीक को बिना सुना जाए, और एक किन अब तर्म जवाब तर्म जवाब तरीक बीटी किय donation जब जब जवाब दे छै तरीक के बाद ffa तरीक या पर Magic नहीं सारी समस्यां नियौक्ति-पतर अ पांच पाएंगे आप जान लेजे हैं तो सरकार के कर्मचारी भी है चाहते हैं किसी तरह मामले के सुमाई अभी इधर ना होने पाए तो चार तरह किसी तरह भीता देंगे पास तरह को नियुकती पत्र मिल जाएगा और रही बात थर्ड काउंसलिंग के अभ्यरतियों के लिए तो अपनी तयारी में लगे रहे हैं सेकेंड काउंसलिंग के हो रहे हर एक बिंद उपर नजर रखें और बात रही अगर जनरल OBC की अगर हम बात करें थर्ड काउंसलिंग के अभ्यरतियों के लिए जो लोग प्रतिच्छित हैं जनरल OBC तो इनलों का कटाप एक से देर्ड नंबर अवज से गिरेगा आप बिल्कुल देखते रहिएगा और एक कटाप कैसे गिरता है बाई डिस्टिक वाइस गिरता है एक को मैंने नियुस्पिपर का कटिंग आपको दिखाया था आप उस डेट में आप ढोड़ भी सकते हैं कल मैंने वीडियो डला था उसमें दिखाया था कि मेरिक जो है कितनी कम गई है ठीक है एक सट पॉइंट संधीं तो साट के आसपास जितने लोग होंगे वे लोग इदम नि उसी नगर का दिखाया था गुडांक उसमें एक सट पॉइंट संतिंग था साट के आसपास था या सतर रहा होगा तो जितने लोग इसमें हैं सी में तो उनका भी कटाफ लगबग साट के आसपास जरू जाएगा एक सिद्र नमबर इन लोग का गिरेगा गिरेगा कही नहीं तो साट के आसपास जितने लोग होंगे या साट से उपर के लोग होंगे गुडांक में site candidate का chain हो जाएगा मतलब उन लोगो counselling का मोका मिल सकता है depend करता है seat पर अगर आपके district में seat जाना है तो kटा फावर कम जाएगा अगर ऐसा भी हो सकता है सितापुर में कही कही लोग कर रहे है कि one set भी गया है लेकिन अब सत्यता क्या है वहाँ के लोग ही बताएंगे अगर कोई सितापुर का हो अगर वीडियो देख रहा हो तो आप बताएं कि one set भुआ पे गया था one set के नीचे भी गया था तो जा भी सकता है कोई बड़ी बात नहीं है कटाप संतावन भी जा सकता है ये भी आप सोचिए अगर सीट काई ज़्यादा है तो संतावन भी जा सकता है कोई इसी बड़ी बात नहीं है आप ऐसा मत सोचिएगा क्योंकि आपको एक प्रूप की तरथ हम बता दें कि पिछली बार जब काउंसलिंग के लिए नाम आया था उसमें अधिक गुडांक वालों का मैक्समें गुडांक वालों का चैन नहीं हुआ था आपको पता होगा मिनमम गुडांक वालों का चैन नहीं हुआ था कैसे हो गया था इसलिए तो हो गया थे मैक्समें गुडांक वालों इसलिए नहीं हुआ था क्योंकि वहाँ डिस्टिक में सीटे लो थी कि इस तरह होता है इसे अन्दागे लगा लिए ना पूरे उत्तर प्रदेश का कितना जाएगा तो पूरे उत्तर प्रदेश का कैसे जा सकते है वाई जोड़ा जाएं आपको पता ही है ग्यारे सो तैंतिस की नहीं है तो लिए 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 लिस्टिट हो जाएगा तो फिलाल अभी पर इतना धथन्यवाद